नमस्कार दोस्तों, आज हम इस विडियो में, Realme 13 Plus 5G vs Motorola Edge 55G का फुल डेप्थ कंपारिसन करने वाले हैं, इसके अलावा इसी कीमत में आने वाले दुसरे स्मार्ट फोन की जानकारी भी आपको विडियो के लास्ट में देंगे सबसे पहले बात करते हैं दोनों फोन के डाइमेंशन की, दोनों फोन की लेंथ की बात करें तो, 13 Plus में 6.37 इंच जबकि Edge 50 में 6.33 इंच की लेंग्थ मिलती है जो की 13 Plus से कम है विट की बात करें तो, 13 Plus में 2.94 इंच जबकि Edge 50 में 2.85 इंच की विट मिलती है जो की 13 Plus से कम है बात करें थिकनेस की तो, 13 Plus में 0.3 इंच जबकि Edge 50 में 0.31 इंच की थिकनेस मिलती है जो की सेम जैसी ही है अब बात करते हैं वेट की तो, 13 Plus में 185 इंच जबकि Edge 50 में 180 इंच की वेट देखने को मिलता है चलिए, अब हम दिस्प्ले की तुलना करते हैं डिस्प्ले टाइप की बात करें तो, 13 Plus में OLED जबकि Edge 50 में P OLED की दिस्प्ले मिलती है अस्पेक्ट रेशियों दोनों फोन में सेम ही, 20 रेशियों नौ मिलता है डिस्प्ले साइस की बात करें तो, 13 Plus में 6.67 इंच जबकि Edge 50 में 6.7 इंच जबकि Edge 50 में 6.7 इंच जबकि Edge 50 में 6.7 इंच दिस्प्ले रेजलूशन 13 Plus में 1080 X 2400 PX FHD Plus और Edge 50 में 1220 X 2712 PX FHD Plus मिलता है Screen to Body Ratio, 13 Plus में 88.92 प्रतिशत जबकि Edge 50 में 93.09 प्रतिशत मिलता है बात करें PPI Density की तो, 13 Plus में 395 इंच जबकि Edge 50 में 444 इंच मिलती है अब देखते हैं डिस्प्ले के अन्य फीचर्स यानि विशेशताएं की जोकी मोबाइल फोन का महत्वपून हिस्सा है अब बात करते हैं सबके पसंदीदा फीचर्स कैमरा की दोस्तों, सबसे पहले बात करें Main Camera की तो, 13 Plus में 2 Camera देखने को मिलता है जिसमें की Primary Camera और आखे में Secondary Camera देखने को मिलता है और Edge 50 की बात करें तो इसमें 3 Camera देखने को मिलता है जिसमें की Primary Camera, Ultra Wide Angle Camera और आखे में Telephoto Camera देखने को मिलता है बात करें Video Camera की तो, 13 Plus में 10 Different Type के Features मिल जाते है और Edge 50 की बात करें तो उसमें 16 Different Type के Features मिल जाते है अब बात करें Front Camera यानि की Selfie Camera की तो दोनों फोन में सिंगल कैमरा देखने को मिलता है, जिसमें की 4 Different Features मिलते है आए अब बात करते हैं Hardware के बारे में, जिसमें हम CPU, GPU और RAM की जानकारी देखेंगे Hardware में सबसे पहेले CPU जो की Speed के हिसाब से देखा जाए तो फोन में सबसे Important Part है उसकी Details देखते है GPU की बात करे तो, 13 Plus में Mali G615MC2 जबकि Edge 50 में Adreno 644 मिलता है चिप सेट की बात करे तो, 13 Plus में MediaTek Dimensity 7300 Energy और, Edge 50 में Qualcomm Snapdragon 7 Gen 1 Accelerated Edition मिलता है बात करे RAM की तो, 13 Plus में 2 Option देखने को मिलता है, जिसमें 8 GB 12 GB की RAM मिलती है जिसमें 8 GB RAM मिल जाती है, बात करे Internal Memory जिसको हम Storage भी कहते हैं वो 13 Plus में 2 विकल्ग देखने को मिलता है, जिसमें 128 GB 256 GB की Storage मिलती है जबकि H50 में एक ही विकल्ब देखने को मिलता है, जिसमें 256 गीगाबाइट स्टोरेज मिल जाती है Expandable Memory की बात करें तो 13 प्लस में अप्टू 2 टेरबाइट जबकि H50 में नहीं है Operating System दोनों फोन में Android V14 देखने को मिलती है Battery की बात करें तो दोनों फोन में 5000 mAh देखने को मिलती है अई अब Main Feature को देखते है Colors की बात करें तो दोनों फोन में सेम ही 3 Colors Option देखने को मिलते है सब Information देखने के बाद बात करें Price की तो 13 प्लस में 3 variants देखने को मिलते है जसमें की 8 GB RAM 128 GB Storage के साथ 22,999 रूपीज 8 GB RAM 256 GB Storage के साथ 24,999 रूपीज 12 GB RAM 256 GB Storage के साथ 26,999 रूपीज में मिलता है और बात करें H50 की तो उसमें एक ही variant मिलता है जोकि 8 GB RAM 256 GB Storage के साथ 27,999 रूपीज में मिलता है दोस्तों अब बात करते हैं Prans and Cons यानि की फायदे और नुकसान की तो Realme 13 Plus 5G में 7 फायदे और 6 नुकसान देखने को मिलता है जबकि बात करें Motorola Edge 55 GB की तो उसमें 8 फायदे और 6 नुकसान देखने को मिलता है फाइनली बात करें है रिजल्ट की तो डिस्प्ले में दोनों फोन सेम ही है में कैमरा में दोनों फोन सेम ही है फ्रन्ट सेलफी कैमरा में दोनों फोन सेम ही है परफॉर्मेंस में दोनों फोन सेम ही है फ्रेयर दोस्तों अगर यह वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो क्रिप